नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट डॉक्टर संजय गुप्ता, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम जानेंगे रक्तचाप को कैसे नियंत्रित करें, क्योंकि आजकल हाई बीपी की समस्या बहुत अधिक है। दोस्तों, हम लोगों का जो खान पान है, आजकल खान पान में मिलावट की वजह से शरीर में अनेकों दिक्कतें आती हैं और बीपी हाई हो जाता है, blood pressure बढ़ जाता है। blood pressure बढ़ने की वजह से शरीर में अनेकों दिक्कतें आ जाती हैं। दोस्तों, blood pressure का बढ़ना बहुत ही खतरनाक होता है, ये heart के लिए बहुत ही खतरनाक होता है। दोस्तों, हमने जान लिया है कि blood pressure बढ़ने का मुख्य कारण क्या है और हमें इसे किस तरह से रोकना है। दोस्तों, अगर किसी का blood pressure हाई रहता है, ज़्यादा रहता है और वह दवाइयों के आदी बन चुका है, तो जो दवाइयों के आदी बन चुके हैं वह एक नशा की तरह है, हमें उसे छोड़ना पड़ेगा। लेकिन हम छोड़े तो छोड़े कैसे? यदि अगर हमारा बीपी बढ़ता है तो दवाई लेनी भी जरूरी होती है। मैं नहीं कहूँगा कि आप दवाइयाँ बिल्कुल बंद कर दीजिए, आप कुछ घरेलू नुस्खे आजमाइए जो प्रकृति ने हमें दिया है, और प्रकृति के दिया हुए नुस्खा अगर आप आजमाते हैं तो आपकी बीपी की दवाइयाँ धीरे धीरे कम हो जाएगी। एक दिन बीपी की दवाइयाँ बंद हो जाएगी और आपके इस घरेलू नुस्खे से बीपी हमेशा के लिए नॉर्मल हो जाएगा। अगर आप इसे लेते हैं तो आपका heart हमेशा स्वस्थ रहेगा, heart में किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। दोस्तों, ये देखा गया है कि जो हमारा नॉर्मल बीपी होता है, एक सिस्टोलिक होता है जो एक सौ बीस और डायस्टोलिक जो होता है अस्सी होना चाहिए। यह उम्र के हिसाब से थोड़ा बढ़ जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर जरूरत से ज़्यादा होता है तो हाई बीपी कहलाता है, जिसे हाइपरटेंशन के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, आप जानते हैं कि अगर व्यक्ति का बीपी बढ़ जाता है, घबराहट होती है, परेशानी होती है, तो हमें क्या करना है? दोस्तों, इसके लिए उचित परहेज करना है जिससे हमारे ब्लड में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा ना बढ़े, हमारा कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल रहे। परहेज के साथ चलेंगे तो हमारा कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल हो जाएगा। साथ साथ मैंने पिछले कुछ वीडियो में आपको योगा बताया था, आपको शीतली प्राणायाम करना है, जिसमें क्या करना है कि दाहिने नाक के छेद को बंद कर लेना है और बाएं से सांस लेना है और छोड़ना है। यदि आपका बीपी बढ़ जाता है, अगर इस प्राणायाम को आप कुछ देर करते हैं तो आपका बीपी नॉर्मल हो जाता है। दोस्तों, ये रही इमरजेंसी बीपी को नॉर्मल करने का तरीका। अब हम जान लेते हैं कि हम बीपी को कैसे कंट्रोल करें जो हमेशा के लिए नॉर्मल हो जाए। दोस्तों, इसके लिए आपको प्रयोग करना है हरी प्याज का।
हरी प्याज हाई बीपी के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। दोस्तों, मैं आपको बता देना चाहता हूं कि हरी प्याज के अंदर vitamin A, vitamin B, vitamin C तथा विटामिन के भरपूर मात्रा में पाया जाता है। अगर आप हरी प्याज का प्रयोग करते हैं तो आपका हाई बीपी कंट्रोल में होगा, साथ में शरीर के अंदर vitamin A, vitamin B, vitamin C तथा विटामिन के की कमी की पूर्ति हो जाएगी। इसके अलावा प्याज के अंदर कॉपर पाया जाता है, मैग्नीशियम पाया जाता है, सेलेनियम पाया जाता है, सल्फर पाया जाता है। दोस्तों, इसमें उचित मात्रा में फाइबर भी होता है, जिसकी वजह से यह हमारे हाई बीपी को कंट्रोल करता है, नियंत्रित करता है और इसमें प्राकृतिक सल्फर होने की वजह से यह बीपी को न घटने देता है और न ही बढ़ने देता है। तो दोस्तों, इस प्राकृतिक नुस्खे को आपको ज़रूर अपनाना चाहिए। अगर आप अपनाते हैं तो आपका heart भी ठीक रहेगा और बीपी भी कंट्रोल रहेगा। ये बहुत ही आसान नुस्खा है। दोस्तों, हरे प्याज का प्रयोग यदि आप सलाद के रूप में करते हैं तो बहुत ही फायदेमंद होता है। जब आपको हरी प्याज नहीं मिलता है तो आप सलाद के रूप में कच्चे प्याज का भी प्रयोग कर सकते हैं। अगर आप कच्चा प्याज सलाद में लेते हैं, खाने के साथ लेते हैं या खाने से पहले लेते हैं तो आपके बीपी को कंट्रोल किया जा सकता है, आपका हाई बीपी नॉर्मल रहेगा। दोस्तों, हमारा ये नुस्खा आपको कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बतलाएं। साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे ताकि आने वाले हमारे सारे वीडियो आपको आसानी से मिल जाए। फिर मिलते हैं हम नए नुस्खे के संग, नए वीडियो के संग। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।